Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 11 जुलाई 2023 और 11 जुलाई 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में हम सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी डेली सुबह मॉर्निंग सेवन ए एम पे लाइव आती है, तो आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के साथ जुड़िएगा, इससे आपकी तैयारी बेहतर होगी और एक दूसरे से कनेक्ट करके, कमेंट करके, एक दूसरे से क्वेश्चनों को शेयर करके आप लोग आसानी से सीख पाएंगे। चलिए देरी ना करते हुए आज का पहला क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है, क्यारीकोस मित्सोताकी को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया है? फर्स्ट ऑप्शन है फ्रांस, सेकंड ऑप्शन है ग्रीस, थर्ड ऑप्शन है दक्षिण कोरिया और फोर्थ ऑप्शन है जापान। बताइएगा दोस्तों, क्यारीकोस मित्सोताकी को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, ग्रीस के। क्यारीकोस मित्सोताकी ने बहुमत हासिल कर लिया है और उन्हें ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुना गया है। लगभग 96% वोटों की प्रारंभिक गणना के आधार पर मित्सोटाकिस के नेतृत्व में न्यू डेमोक्रेसी ने 40% से अधिक वोट हासिल किए, जिससे उन्हें संसद की कुल 300 सीटों में से न्यूनतम 158 सीटों की गारंटी मिली है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, डब्ल्यू सी सी के वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है 12, सेकंड ऑप्शन है 24, थर्ड ऑप्शन है 40 और फोर्थ ऑप्शन है 56। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? डब्ल्यू सी सी के वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकात्मक सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 40। 2023 वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में 64 अर्थव्यवस्थाओं में से डेनमार्क, आयरलैंड और स्विट्जरलैंड को शीर्ष 3 में शामिल किया गया है। इसी सूचकांक में भारत को 40वें स्थान पर रखा गया है। 2023 आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता केंद्र द्वारा लगातार 35वें वर्ष प्रकाशित की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस कंपनी ने परिप्रेक्ष्य टैब सुविधा पेश की है जो उपयोगकर्ताओं को किसी विशेष विषय पर विविध दृष्टिकोण तलाशने की अनुमति देती है? फर्स्ट ऑप्शन है गूगल, सेकंड ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट, थर्ड ऑप्शन है एप्पल और फोर्थ ऑप्शन है सैमसंग। तो जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A Google. Google ने परपेक्टिव्स टैब सुविधा पेश की जो उपयोगकर्ताओं को किसी विषय विशेष पर विविध दृष्टिकोण तलाशने की अनुमति देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, खारची पूजा किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाई जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है त्रिपुरा, सेकंड ऑप्शन है असम, थर्ड ऑप्शन है पश्चिम बंगाल और फोर्थ ऑप्शन है ओडिशा। बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? खारची पूजा किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाई जाती है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए त्रिपुरा में। खारची पूजा गैरपुर में प्रतिष्ठित चौदह देवताओं के मंदिर में शुरू हुई। यह आयोजन विभिन्न स्थानों में भक्तों को एक साथ लाया है, जो सदियों पुराने रीति रिवाजों और परंपराओं के पुनरुद्धार का प्रतीक है। खारची पूजा त्रिपुरा में मनाया जाने वाला एक ऐसा त्योहार है और अगरतला में जुलाई या अगस्त में मनाया जाता है। यह त्योहार त्रिपुरी लोगों के पूर्वज देवता चतुर्दश देवता की पूजा पर केंद्रित है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में खोजी गई हसारियस मुंबई किस प्रजाति से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है मकड़ी, सेकंड ऑप्शन है सांप, थर्ड ऑप्शन है कछुआ और फोर्थ ऑप्शन है बिल्ली। बताइएगा दोस्तों, हसारियस मुंबई किस प्रजाति से संबंधित है?
इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, मकड़ी से। किससे संबंधित है दोस्तों? मकड़ी से संबंधित है। हसारियस मुंबई जंपिंग स्पाइडर की एक नई प्रजाति है। यह मुंबई के गोरेगांव पूर्व में बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के संरक्षण शिक्षा केंद्र में नदियों के पास चट्टानों में पाया जाता है। एच एडानसोनी और एच कैलेजेरूपी के बाद यह भारत की तीसरी प्रजाति है। इस प्रजाति में 600 पीढ़ी और 6000 से अधिक वर्णित प्रजातियां शामिल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, जॉस बटलर जिन्होंने हाल ही में टी ट्वेंटी प्रारूप में दस हजार रन पूरे किए हैं, यह किस देश से हैं? फर्स्ट ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड ऑप्शन है इंग्लैंड, थर्ड ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका और फोर्थ ऑप्शन है न्यूजीलैंड। बताइएगा दोस्तों जॉस बटलर कहाँ से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, इंग्लैंड से। जॉस बटलर कहाँ के हैं दोस्तों? इंग्लैंड के हैं। इंग्लैंड के जॉस बटलर ने टी ट्वेंटी विकेट में दस हजार रन पूरे करते हुए एक नया इतिहास रच दिया है। वह यह उपलब्धि हासिल करने वाले केवल नौवें बल्लेबाज हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बटलर ने तीन सौ बहत्तर मैचों में चौंतीस दशमलव एक छः की औसत और छह शतकों के साथ दस हजार अस्सी रन बनाए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि मंदिर के पुजारियों की नियुक्ति में जाति की कोई भूमिका नहीं होगी? फर्स्ट ऑप्शन है मद्रास उच्च न्यायालय, सेकंड ऑप्शन है दिल्ली उच्च न्यायालय, थर्ड ऑप्शन है इलाहाबाद उच्च न्यायालय और फोर्थ ऑप्शन है कलकत्ता उच्च न्यायालय। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, मद्रास उच्च न्यायालय। मद्रास उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि मंदिर के पुजारियों की नियुक्ति में जाति की कोई भूमिका नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, पीकॉक सॉफ्ट सेल कछुए या निल्सोनिया फार्मोसा किस देश में पाए जाते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है म्यांमार, सेकंड ऑप्शन है भारत, थर्ड ऑप्शन है इंडोनेशिया और फोर्थ ऑप्शन है श्रीलंका। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए म्यांमार। क्या हो जाएगा इसका आंसर? म्यांमार हो जाएगा। म्यांमार में बर्मी मोर सॉफ्ट सेल कछुए जो गंभीर रूप से लुप्तप्राय हैं, इन्होंने सफलतापूर्वक अंडे दिए हैं और हाल ही में इंदावगी झील में अपनी यात्रा शुरू की है। निल्सोनिया फार्मोसा के नाम से भी जाने जाने वाले ये कछुए केवल म्यांमार में पाए जाते हैं। यह निल्सोनिया जीनस की पांच प्रजातियों में से एक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, कौन सी कंपनी भारत के डांस्के बैंक के आईटी केंद्र को खरीदने के लिए तैयार है? फर्स्ट ऑप्शन है HDFC bank, second option है इंफोसिस, थर्ड ऑप्शन है एक्सिस बैंक और फोर्थ ऑप्शन है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, वह कौन सी बैंक है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Infosys. Infosys bank ने डास्के बैंक के साथ समझौते की घोषणा की है। पाँच साल के लिए चार सौ चौवन मिलियन अमेरिकी डॉलर के अनुमानित समझौते को एक अतिरिक्त वर्ष के लिए तीन बार तक नवीनीकृत करने की संभावना है। इस समझौते के तहत इंफोसिस भारत के डास्के बैंक के आईटी केंद्र को भी खरीदेगी, जिसमें चौदह सौ से अधिक लोग कार्यरत हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस देश ने पूर्वव्यापी प्रभाव से सांसदों की अयोग्यता को पाँच साल तक सीमित करने के लिए अपने चुनाव अधिनियम में संशोधन किया है? फर्स्ट ऑप्शन है श्रीलंका, सेकंड ऑप्शन है भारत, थर्ड ऑप्शन है पाकिस्तान और फोर्थ ऑप्शन है म्यांमार। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा।
किस देश ने पूर्वव्यापी प्रभाव से सांसदों की अयोग्यता को 5 साल तक सीमित करने के लिए अपने चुनाव अधिनियम में संशोधन किया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, पाकिस्तान। क्या हो जाएगा दोस्तों? पाकिस्तान हो जाएगा। पाकिस्तान में नेशनल असेंबली ने चुनाव अधिनियम 2017 में संशोधन की मांग करने वाला एक विधेयक पारित किया है, जिसका उद्देश्य पूर्वव्यापी प्रभाव से सांसदों की अयोग्यता को 5 साल तक सीमित करना है। I hope आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे और क्लास बहुत हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, mansistudychannel। Thank you दोस्तों।